Celling fan में capasitar connection करेंगे और बिल्कुल आसान प्रोसेस से और इजीली इसको करेंगे। देखेंगे इसमें टोटल तीन वायर हैं और दो जो वायर हैं जिसमें डबल है, जैसे कि जो Capasitar के वायर हैं उसमें डबल डबल वायर हैं, एक रनिंग में और एक स्टार्टिंग में, और कॉमन एक वायर है बस। तो सबसे पहले पुराने वाले Capasitar में से निकालेंगे और नए वाले को उसी जगह पे सेम कनेक्ट करेंगे। नए वाले Capasitar को कनेक्ट करेंगे और फिर वहीं टाइट कर देंगे जहां से हमने उसको खोल रखा है। ऐसा ही करेंगे सेम, ये नहीं कि एक ही बार दोनों वायर को खोलें। अब जब दोनों वायर को आप खोल देंगे तो फैन आपका उल्टा घूमने लगेगा और भूल जाएगा कि कौन सा नीचे वायर था कौन सा ऊपर था। एक तो कंप्लीट हो गया, अब एक और इसमें वायर है Capasitar का जो कि पुराने वाले में, और एक वायर बचा हुआ है नए वाले में। तो पुराने वाले में से पुराने वाले को वहाँ से खोलेंगे Capasitar की वायर को और अच्छे से कनेक्ट करेंगे नए वाले वायर को। कनेक्ट करने के बाद फिर उसी जगह पे टाइट कर लेंगे। तो इस प्रोसेस से कोई भी अपने घर पे चाहे तो इजीली लगा सकता है Capasitar और कनेक्शन बिल्कुल परफेक्ट होगा। जैसे क्या होता है, कुछ लोग Capasitar चेंज करते हैं तो फ़ैन उनका उल्टा चलने लगता है, लेकिन जब इस तरीके से लगाएंगे, बारी बारी से खोलेंगे दोनों वायर, और एक वायर जब खोलेंगे तो फिर उसको अच्छे से कनेक्ट करने के बाद वहीं फिर उसी जगह में कनेक्ट कर देंगे। फिर सेकेंड वाले को सेम यही प्रोसेस होना चाहिए। और Capasitar चेंज तभी करते हैं जब स्लो स्पीड की प्रॉब्लम आती है Celling fan में, तो Capasitar इसमें से चेंज किया जाता है। देखेंगे अब इसको चला के चेक करेंगे, बिल्कुल ये स्लो चल रहा था तो अब काफ़ी फास्ट हो चुका है। तो ये था सही तरीका बिल्कुल। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। तो आप मुझे फॉलो करें यानी सब्सक्राइब कर लें ऐसे वीडियो देखने के लिए। जय हिंद।